Adipurush release हुई और साथ में बहुत सारी Controversy लेकर आई। film के dialogue लिखने वाले राइटर साहब को जान से मारने की धमकी तक मिल गई, लेकिन दूसरी तरफ film बनाने वाले लोग इन सबसे हटके एक दूसरी दुनिया में जी रहे हैं। रोज एकदम ईमानदारी से अपने सोशल मीडिया पे film ने कैसे 100 करोड़ 150 करोड़ की कमाई कर ली ये बता दिया जाता है। इवन film में काम करने वाली एक्ट्रेस Kriti Sanon ने सोशल मीडिया पे एक वीडियो डाला जिसका टाइटल है focusing on cheers and claps. मतलब एक तरफ पब्लिक का गुस्सा तो दूसरी तरफ film में काम करने वाले लोगों का घमंड। उनके हिसाब से तो सच्ची ऑडियंस ताली बजा रही है। ये गाली देने वाले लोग जो सोशल मीडिया पे कुछ इस तरीके के वीडियोस डाल रहे हैं, इनको तो पैसे मिले हैं film को बदनाम करने के। तो मैंने सोचा क्यों ना आपको Adipurush film के कलेक्शन की असली सच्चाई बताई जाए। ऐसी बातें जो हमेशा पर्दे के पीछे रहती हैं, कोई भी film बनाने वाली कंपनी ये कभी नहीं चाहेगी कि पब्लिक को ये सब पता चल जाए। लेकिन अब जब पब्लिक को ये झूठा बोला जा रहा है, पैसे मिले हैं एक एक आदमी को film की बुराई करने के, ऐसे इल्जाम लग रहे हैं, ये सब कुछ सुनने के बाद मुंह बंद रखना शायद मेरे लिए सबसे बड़ा अपराध होगा। तो सबकी पोल खोलती हूँ मैं, टोटल 10 पॉइंट्स बताऊंगी, ऐसी बातें जो आज से पहले आपको किसी ने नहीं बताई होंगी, लेकिन Adipurush का सच इन्हीं में कहीं छुपा है। पॉइंट नंबर 1, bollywood के सबसे बड़े डायरेक्टर्स में से एक है करण जौहर। इनका एक इंटरव्यू है 2021 का जिसमें ये परसेप्शन शब्द का जिक्र करते हैं। मतलब किसी चीज को देखकर इंसान किस तरीके से रिएक्ट करता है उसको भी कंट्रोल किया जा सकता है अगर उसके अगल बगल वाले लोग उसको कंफ्यूज कर दें। करण जौहर ने साफ बोला, ये जो film release होने के बाद स्टार्स वाला चार्ट आपके सामने रखा जाता है film बनाने वाली कंपनीज की तरफ से, ये film की release से पहले ही तैयार कर लिया जाता है। मतलब film बिना देखे ही स्टार्स पहले दे दिए जाते हैं। इवन हर एक पॉइंट के नीचे क्या लिखना है, कैसे लिखना है, एक एक शब्द खुद film बनाने वाले बताते हैं। करण जौहर तो ये स्टार्स देने वाले लोगों की तुलना पेपराजी तक से कर देते हैं, जिनको पैसे देकर बुलाया जाता है किसी भी सेलिब्रिटी की फोटो खींचने को, लेकिन हमेशा सेलिब्रिटी ऐसे रिएक्ट करेगा जैसे उसको कुछ पता ही नहीं था। यही होता है परसेप्शन क्रिएट करना। जब आप किसी film को देखकर घर लौटो, दिमाग में सिर्फ बुरी बातें घूम रही हो, film बिल्कुल पसंद नहीं आई, लेकिन सामने एक स्टार्स वाला चार्ट रख दिया जाएगा जिसमें चार साढ़े तीन स्टार्स का बेईमानी वाला गेम खेला जाता है और आप सोचोगे शायद मैं ही film को समझ नहीं पाया। अब बताती हूँ पॉइंट नंबर 2। आजकल नोटिस किया है आपने, जब भी कोई बड़े लेवल की film release होती है तो उसका कलेक्शन सिर्फ इंडिया नहीं वर्ल्ड वाइड बताया जाता है। जरा हटके जरा बच के नाम की एक film आई जिसको लोगों ने काफी पसंद भी किया, लेकिन उसका कलेक्शन हमेशा इंडिया से कितना आया ये बताया गया। लेकिन जैसे ही Adipurush release होती है और पहला दिन खत्म होता है, अगले दिन पब्लिक के सामने 140 करोड़ वर्ल्ड वाइड लिखकर एक पोस्टर डाला जाता है। सिर्फ Adipurush नहीं, इवन जब शाहरुख खान की film Pathaan आई तब 106 करोड़ डे 1 वर्ल्ड वाइड लिखकर जश्न मनाया गया। जबकि क्या आपको पता है Adipurush के 140 करोड़ में से इंडिया के अंदर सिर्फ 86 थे, बाकी 54 करोड़ बाहर से बताए गए। लेकिन इस मामले में सबसे शॉकिंग फिगर है एस एस राजामौली की film are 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 का, वहां तो आपके होश ही उड़ जाएंगे। वर्ल्ड वाइड पहले दिन 223 करोड़, जबकि इंडिया से सिर्फ 133 करोड़ आया। हिंदी ओनली 20 करोड़, जबकि विदेश में ऑलमोस्ट 100 करोड़ कमाए पहले दिन। ये वर्ल्ड वाइड वाला गेम क्यों शुरू किया गया आपको बताऊं मैं एकदम असली सीक्रेट, क्योंकि ग्लोबल बॉक्स ऑफिस नंबर का हिसाब किताब रखने वाली कोई वेबसाइट या फिर कंपनी है ही नहीं। कितना सही कितना गलत किसी को नहीं पता। ये वर्ल्ड वाइड फिगर सिर्फ film बनाने वाले प्रोडक्शन हाउस ही ऑडियंस के सामने रखते हैं, इसमें कितना दूध कितना पानी सिर्फ वही जानते हैं। पॉइंट नंबर 3, Adipurush जब release होने वाली थी तो काफी जगह न्यूज चल रही थी कि रणबीर कपूर ने 10,000 टिकट्स खरीदे बच्चों के लिए, और भी काफी सेलिब्रिटीज के नाम लेकर सबको दस दस हजार टिकट्स बेचे गए थे film के। इसका हल्ला भी खूब किया गया।
लेकिन film release होने के बाद आप में से किसी ने भी क्या किसी एक स्कूल वाले बच्चे का वीडियो देखा जो film सच में देख रहा था इन टिकट्स पे? नहीं देखा होगा। वो इसलिए क्योंकि दस हजार टिकट वाला गेम कोई नया नहीं है, बहुत पहले से चला आ रहा है, बस इसका असली नाम कुछ और है। कॉर्पोरेट बुकिंग बोला जाता है इस पूरे प्रोसेस को, जिसमें एक साथ टिकट्स को बल्क पे खरीदते हैं, एक हजार, दस हजार, बीस हजार एक साथ सोल्ड आउट। ऐसा बोलते हैं कि काफी सारे जो बड़े स्टार्स हैं वो अपनी film का कलेक्शन पंप करने के लिए अक्सर इन कॉर्पोरेट बुकिंग्स का इस्तेमाल करते हैं। अब आप पूछोगे जब इतना बड़ा घपला हो रहा है तो आज तक किसी को इसके बारे में पता कैसे नहीं चला? यहीं से निकलता है अपना पॉइंट नंबर चार। किसी चीज को इतनी बार रिपीट करो कि सामने वाले को झूठ सुनने की आदत ही हो जाए और वो गलती पकड़ ही ना पाए। कभी शक ना हो कि जो उसने देखा या फिर सुना उसमें एक परसेंट भी झूठ हो सकता है। ये हमारे साथ किया गया। एक्चुअली दस में से जो नौ फिल्में release होती हैं उसमें कॉर्पोरेट बुकिंग्स का इस्तेमाल होता है, इसीलिए जब कलेक्शंस बताए जाते हैं पब्लिक को कुछ अजीब नहीं लगता। लेकिन कभी कभार किसी film को बलि का बकरा बना दिया जाता है जिसका फ्यूचर वैसे भी film बनाने वालों को पता है कि ये पिक्चर बिल्कुल नहीं चलेगी। अक्षय कुमार की film आई सेल्फी, सिर्फ सात हजार टिकट्स बिके एडवांस में, मुश्किल से दो करोड़ का बिजनेस किया पहले दिन। क्या सच में आपको लगता है तीस साल से जो एक्टर film इंडस्ट्री में काम कर रहा है वो दो करोड़ की ओपनिंग देगा? या फिर खुद से पूछो जो बाकी फिल्मों में दस पंद्रह करोड़ ओपनिंग बताई जाती है वो कितनी सच है। एक्चुअली इसकी असली पोल खुली है लॉकडाउन के बाद, जब film बनाने वाले लोगों को पता था पब्लिक थिएटर जाएगी ही नहीं, इसीलिए कॉर्पोरेट बुकिंग्स का इस्तेमाल कम हुआ, जिससे ओपनिंग नीचे गिर गई। उस टाइम ज्यादा आता तो पूरा गेम ही एक्सपोज हो जाता। पॉइंट नंबर पांच, जरा ध्यान से सुनिएगा, शायद आपको अपने कानों पे भरोसा ही नहीं होगा। film लाइन का सबसे बड़ा सच छुपा है इसके अंदर। क्या आप यकीन करोगे अगर मैं आपसे बोलूं Adipurush ने कितने पैसे कमाए, ये हिट है या फ्लॉप, बजट वगैरह कितना है? ये सारे सवाल फालतू हैं, इनका कोई मतलब ही नहीं है। ये सिर्फ पब्लिक पे एक्सपेरिमेंट की तरह इस्तेमाल होते हैं, अगली बार film में और क्या करना चाहिए ये जानने के लिए। जाल के बीच में मकड़ी देखी है, वो मैं और आप हैं, बस फर्क इतना है कि ये जाल मैंने और आपने नहीं बल्कि film वालों ने तैयार किया। एक्चुअली film जब release भी नहीं होती ना, उससे पहले ही अपना पूरा पैसा रिकवर कर लेती है। जी हाँ, फिर चाहे उसका बजट 600-700 करोड़ क्यों ना हो, नुकसान एक पैसे का नहीं होगा। थिएट्रिकल राइट्स नाम का एक शब्द है। शॉर्ट में बोलूं, किसी film को थिएटर में दिखाना है तो पैसा देना पड़ेगा, बाद में film चले ना चले जिम्मेदारी तुम्हारी। Adipurush का ऑफिशियल जो बजट नंबर है ना, वो कहीं ना कहीं 500 साढ़े पाँच सौ करोड़ के बीच में जाके बैठता है, ऐसा रिपोर्ट्स में लिखा गया। अब कमाल की बात बताऊं, हिंदी प्लस तेलुगु दोनों के थिएट्रिकल राइट्स मिलाकर ऑलमोस्ट 270 करोड़ में बेचे गए, ऐसा रिपोर्ट्स में बोला गया। अब इसमें 250 करोड़ और जोड़ लीजिए, क्योंकि ओटीटी पे film दिखाने के डिजिटल राइट्स भी ऑलरेडी बेचे जा चुके हैं। अब जरा हिसाब लगाइए, बजट की रिकवरी 100% पूरी हो गई। यहाँ मैं और आप फ्राइडे film ने कितना कमाया, मंडे कितना कमाया, ये सोच के उल्लू बने जा रहे हैं। ऊपर डमरू बज रहा है, मैं और आप नाच रहे हैं, जबकि film अपना पैसा पहले ही पीट चुकी है। यह है अपनी film इंडस्ट्री का सबसे बड़ा सच। पॉइंट नंबर छह, एक बड़ी गलती भी हो गई है Adipurush film के मेकर्स से। इन्होंने 500-600 करोड़ बजट का गाना गा के film का हाइप तो बना दिया release से पहले, लेकिन बाद में ये बजट film के लिए बिल्ली के गले में बंधी हुई घंटी की तरह हो गया, जहां वो बिल्ली जाएगी उससे पहले घंटी की आवाज सुनाई देगी।
इसके ठीक उल्टा गेम खेला एक low budget film the Kerala story ने। इनके पास बजट था नहीं, इसीलिए शुरुआत में उसके बारे में कोई बात ही नहीं की। जबकि बाद में film ने अब जब 300 करोड़ का बिजनेस कर लिया तो खुद अपने बजट को सिर्फ 15-20 करोड़ का बता के film का हुआ बना रहे हैं। इतना कम में इतना ज्यादा कैसे? मतलब film में कोई बात तो होगी। बस इसी फैक्टर पे कलेक्शन कब 100 से 200 और 200 से 300 हो गया किसी को पता नहीं चला। जबकि adipurush में बजट ऑलरेडी हाई बोल दिया गया, इसीलिए जब पहले दिन 140 करोड़ का नंबर भी बोला गया तो भी लोग सोच रहे थे ये 600-700 में कैसे बदलेगा। पॉइंट नंबर सात को समझने के लिए आपको कलयुग के बारे में थोड़ा सा जानना पड़ेगा। कलयुग है असुर कली का युग, जो लोगों के दिमाग से खेलता है, उनकी सोचने की शक्ति धीरे धीरे खत्म करके उनसे बुरे काम कराता है। और कली के दो सबसे बड़े सिपाही हैं कोका और विकोका, जिनको वरदान है अमर होने का जब तक वो एक दूसरे के साथ हैं, अलग हुए तो कमजोरी पकड़ ली जाएगी। अपनी film लाइन में ना ये असुर कली कौन है जानते हो? वो लोग जो film बनाते हैं, ये पब्लिक के दिमाग को मैनिपुलेट करते हैं बहुत आसानी से, सही गलत के बारे में सोचने तक नहीं देंगे आपको। जबकि कोका और विकोका कौन है? Social media plus PR agency, दोनों साथ मिल गए तो पब्लिक गई काम से, लेकिन आपस में लड़ गए तो film गई काम से। Adipurush की एडवांस बुकिंग कितनी हुई कहां से पता चला? सोशल मीडिया से। जिसने ये सब कुछ नहीं भी ढूंढा उस तक भी न्यूज पहुंच गई, कैसे? पीआर की वजह से। आपको मालूम है जो फोन, टीवी, कंप्यूटर, लैपटॉप आपके घर में शांति से पड़े हैं, उनमें जो स्पीकर और कैमरा है वो 24 घंटे आप पे नजर रखते हैं। अगर गलती से आपने एक बार adipurush नाम लिया तो हर जगह से वही दिखाया जाएगा। इसको बोलते हैं डिजिटल ब्रेन वॉशिंग। बाकी सोशल मीडिया की तो ताकत ही है, एक इंसान आराम से हजार अकाउंट बना के आपको आधा सच आधा झूठ कुछ भी न्यूज बता के सुना देगा और आप मान लोगे। फिर अगर ये फायदे का हुआ तो पीआर उस न्यूज को पकड़ेगा और आग की तरह फैला देगा। बेचारी जनता तो सिर्फ मोबाइल चला रही थी, इतना थोड़ी सोचते हैं। पॉइंट नंबर आठ, hanuman जी के लिए एक सीट खाली रखी गई हर थिएटर में, क्योंकि जब जब ramayan होती है hanuman जी देखने आते हैं, डायरेक्टर ने बोला। जबकि film के बाद राइटर साहब बोले हमने ramayan नहीं बनाई, हमारी film adipurush है जो ramayan से इंस्पायर्ड है, वो ramayan नहीं है। दोनों स्टेटमेंट एक दूसरे से बिल्कुल अलग, लेकिन दोनों में एक शब्द बिल्कुल सेम टू सेम, ramayan. इस ramayan का ही तो पूरा खेला है भैया। Film बनाना और film बेचना दो अलग बातें हैं। यकीन मानिए दस परसेंट ध्यान देते हैं film बनाने पे, बाकी नाइन्टी परसेंट इसको बेचने पे दिमाग लगाते हैं। आपने सुना होगा सिनेमा को सोसाइटी का आईना बोला जाता है, इसका रीजन कभी पूछा किसी से? लॉजिकली आपको समझाऊं तो इसका मतलब ये है कि रियल वर्ल्ड में जो चल रहा है ना वो सिनेमा में धीरे धीरे घुस जाएगा। नहीं समझे? The Kashmir files आई, छोटे बजट की film, कमाई सोच से काफी ज्यादा, फिर the Kerala story का आना और पब्लिक के दिमाग पे छा जाना। ये फिल्में अचानक से काम क्यों करने लगी? क्योंकि इनका टॉपिक अब रेलेवेंट हो चुका है, लोग इनके बारे में बात करते हैं, इसीलिए सिनेमा में इनको देखने जाते हैं। इसीलिए film adipurush के सब्जेक्ट को film बेचने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। एक जो सेक्शन ऑफ सोसाइटी है उसको घंटा फर्क नहीं पड़ता film अच्छी है या बुरी, फिर चाहे Controversy करनी पड़े या फिर डायलॉग्स की ऐसी तैसी, film बेचना film अच्छे होने से ज्यादा जरूरी है। Ramayan शब्द को भूलने नहीं दिया जाएगा किसी कीमत पे। पॉइंट नंबर नौ, तीन दिन में तीन सौ 40 करोड़ का नंबर आया, लोगों ने बहुत शोर मचाया। लेकिन चौथे दिन ऐसा क्या हुआ कि सारी लैंग्वेज मिला के इंडिया में बस 20 करोड़ कलेक्शन, Worldwide 35, इतना बड़ा अंतर कैसे आ सकता है? यहाँ पे आपको समझना पड़ेगा फिल्में पैन इंडिया रिलीज क्यों की जाती हैं। एक्चुअली इंडियन सिनेमा में सबसे अनप्रिडिक्टेबल है हिंदी ऑडियंस। हिंदी ऑडियंस को अगर आपने फंसा लिया ना तो बेटा जी कलेक्शन हजार, ग्यारह सौ, बारह सौ करोड़ तक जाता है। सबसे बड़ा एग्जाम्पल है K G F chapter two. Actually Prabhas का स्टारडम तेलुगु में किसी से छुपा नहीं, वो चाहे राधे श्याम बनाए या फिर Adipurush, शुरुआत के तीन दिन पिक्चर पैसा पीटेगी, उसके बाद खत्म। और तेलुगु में जब नंबर हाई जाता है ना तो फिल्म मेकर्स उसका इस्तेमाल करके हिंदी ऑडियंस को इशारा करते हैं, देखा फिल्म का हाइप कितना है, अरे कुछ तो बात होगी, तुम लोग भी टिकट बुक करो वरना बाद में सोसाइटी के सामने क्या मुंह दिखाओगे। लेकिन इसका उल्टा करके देखो, कभी हिंदी में नंबर पचास करोड़ होगा लेकिन साउथ ऑडियंस कभी मैनिपुलेट नहीं होगी, शर्त लगा लो पांच करोड़ बिजनेस नहीं मिलेगा। यही हुआ पठान के साथ, हिंदी में पैसा कमाया रिकॉर्ड तोड़, लेकिन साउथ बेल्ट में नंबर ना के बराबर था। इसीलिए Adipurush को ना जानबूझकर एज प्रॉपर bollywood फिल्म नहीं बेचा गया, उसको तेलुगु इंडस्ट्री से निकलने वाली एक पैन इंडिया फिल्म की तरह बेचा। रिजल्ट, पहले दिन तेलुगु में फिल्म ने कमाए ऑलमोस्ट पचास करोड़ और हिंदी में ऑलमोस्ट चालीस करोड़। लेकिन अब चौथे दिन तेलुगु में सात करोड़ और हिंदी में ऑलमोस्ट साढ़े आठ। हिंदी ऑडियंस ने ठेंगा दिखा दिया, तेलुगु में तो यही होना था, चालाकी फेल हो गई। लास्ट में पॉइंट नंबर दस, चाहे कितना बड़ा फिल्म मेकर क्यों ना हो, चाहे कितनी पुरानी फिल्म कंपनी जो bollywood को रूल करती है, ये सब डरते हैं सिर्फ एक चीज से, वर्ड ऑफ माउथ। इसको ना तो खरीदा जा सकता है और ना ही आज तक ये कभी किसी से हारा है। छोटी सी छोटी फिल्म को आसमान तक पहुंचा सकता है और आसमान पे बैठे लोगों को जमीन पे लाके पटक भी सकता है। पब्लिक इज द किंग. लेकिन पता है पहले ये वर्ड ऑफ माउथ उतना ज्यादा तेज सुनाई नहीं देता था, इतना फास्ट रिएक्शन पता भी नहीं चल पाता था, वक्त लगता था एक दो हफ्ते का। बट अब जब से ये यूट्यूब पे रिव्यूज वाली कैटेगरी ने आग पकड़ी है ना, लोगों के पास आवाज आ गई है, वो फटाफट अपना रिएक्शन एक दूसरे तक पहुंचा देते हैं। मैं खुद अपनी तारीफ नहीं कर रही हूँ, तारीफ कर रही हूँ पब्लिक की जो अब अवेयर हो गई है कंटेंट क्या होता है, इसीलिए टिकट खरीदने से पहले डबल चेक करती है। शर्त लगा लो अगर ये यूट्यूब पे रिव्यूज वाली कैटेगरी नहीं होती ना तो Adipurush आज भी सौ डेढ़ सौ करोड़ का बिजनेस छापती बिल्कुल आराम से। फिल्म के डायलॉग्स हो या फिर मेकर्स की Ramayan को गलत दिखाने की कोशिश, सब कुछ पब्लिक तक पहुंचाया गया और पब्लिक ने थिएटर में अपना फैसला सुनाया। हाँ तो भैया उम्मीद करती हूँ अगली बार जब आपसे पूछा जाए ना कि फिल्म हिट हुई या फ्लॉप, सिर्फ इतना सोच के जवाब मत देना कि उसने पैसे कितने कमाए। एक बार मेरे ये दस पॉइंट्स वाला वीडियो जरूर याद कर लेना, उसके बाद एहसास होगा हम लोग चेस के गेम में सिर्फ एक छोटी सी गोटी है, राजा रानी बहुत ऊपर बैठे हैं। अगर सच में वीडियो पसंद आया तो अगली बार से सवाल पूछिएगा खुद से, क्या आपका दिमाग वाकई आपकी सुनता है या फिर रिमोट कंट्रोल कहीं और है। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.